बॉलिवूड कमर्शल सिनमा भी शादी के लड़ू की तरह है, जो खाई वो पस्ता है और जो ना खाई वो भी पस्ता है एक एक्टर चैप बोले या ना बोले पर उसकी चाहत हमेशा यही होती है कि वो इस्टार बने और स्टार बनने की होड में बहुत सारे एक्टर सिर्फ एक कमर्डिटी बेंकर रह जाते हैं कमर्शल सिनमा में मेरा नाम है अंकुष और आज में अपने चैनल बॉली फ्रैडे पे लेके आया हूँ नेट्फिक्स पर लेटेस इलिजवी फिल्म गिन्नी वेट सन्नी का रिव्यू दो घंटे की इस शादी में बराती और घराती सबने काफी योगदान दिया है लेकिन इसके बावजूद भी इस शादी में बहुत मजा नहीं आया मुवी के लीड एक्टर्स हैं विकरांत मैसी और यामी गौतम जो की बहुत ही बड़ी एक्टर्स हैं और सितारों की भीड में अपनी चमक को और चमकाने के लिए काफी साल से लगे हुए हैं इस फिल्म के जरिए विकरांत मैसी को एक अपॉच्चनेटी मिली कि वो सीरियस इंटर्स रोल छोड़ कर एक कमेश्र बॉलिवूड एंटर्जेंटर को लीड करें पर खराब राइटिंग, एवरेज डिरेक्शन, घटिया म्यूजिक और ओके प्रडेक्शन वेल्यू ने उनकी इस जर्नी में बहुत सारे गड़े खोद दिये इस मूवी को देखते टाइम लगता है कि राइटर्स को या तो बुखार चड़ गया था या किसी शादी में जाने की जल्दी थी इसलिए स्क्रिप्ट इतनी धीली लिखी कि आदमी की पतलू नहीं उतर जाए तहानी में है गिन्नी जो कि अपने एक्स बॉइफ्रेंड के साथ रिलिजिशनिस स्टेटस को लेकर कंफ्यूजड है और दूसरी तरफ है सनी जो कि लव अफेयर में फेल होने के बाव जूद भी पुरी शिदत के साथ अपने शादी के सपने को पूरा करने में लगा हुआ एक्चली उसका सपना था रेस्टरेंट खोलना लेकिन उसका सपना टिका हुआ है पिताजी के इस चैर्ट पर कि शादी करो तो रेस्टरेंट खुलवा दूँगा इसके बाद दुनों टकराते हैं और कंफुजन के गोल गोल चकर काटते रहते हैं और हमारा सर भी गुमाते रहते हैं तो अगर आप अपने दो गंटे का समय निकाल सकते हैं तो इस मूवी को इसलिए देखिए क्योंकि ये मूवी आपको ये बताती है कि कैसे टेलेंटी टेक्टर्स के करियर को खराब किया जाए इस मूवी की म्यूजिक में इतनी खामिया है कि इसको देखके आपको लगेगा कि आप मूवी देख रहे हैं या रिमिक सौंस का रियालिटी शोओ इस मूवी की स्क्रिप्ट तो घिसी पीटी है ही लेकिन इसमें एक और स्टिरियो टाइप है और वो है कि हमेशत दिल्ली को तिर्फ पंजाभियों का शहरी क्यों दिखाया जाता है और उसी तरह प्रमोट किया जाता है के हर किसी पेरेंट के हाथ में शराब का गिलास होता है और लाउट बोलने वाली आंटी पताने कब commercial cinema इस गिस पीटी सों से बाहर निकलेगा इस मूवी है काफी ब्रांड्स को प्लेस किया गया है और वो इतनी बचकानी तरीके से प्लेस किया गया है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जुरूर कीजिए और अगर आप इस शादी को अटेंड करते हैं मतलब ये मूवी देखते हैं तो कमेंट सेक्षन में जुरूर बताईएगा कि आपको शादी में क्या अच्छा लगा और क्या नहीं मैं मिलता हूं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइबाई